महाराष्ट्र से हैं फातिमा, स्वागत है आपका।
जी अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम अस्सलाम मैम।
वालेकुम।
हकीम साहब से बात करवाइए।
जी बात हो रही है फातिमा, मैं हाजिर हूँ, क्या सवाल है?
जी हकीम साहब, मैं एसिडिटी की प्रॉब्लम बहुत रही थी जी मेरे को।
अच्छा, कब से रहती है?
हाँ।
कब से रहती है?
ये कम से कम दो तीन साल से हो रहा है। बहुत सरकारी दवाएं वो खाई समझो, कुछ भी नहीं। अभी तुम्हारा देखी न्यूज़ चैनल पे प्रोग्राम तो कॉल की समझो।
ठीक है, कितनी उम्र है बच्चा?
मेरी उम्र होंगी देखो।
जी जी।
ठीक है, शायद कट गई कॉल।
हम्म।
अच्छा, उम्र तो मैं अंदाज़ा लगा लूँगा आपकी। देखिए, एसिडिटी का एक मुस्तकिल इलाज भी है और मैं अक्सर एक नुस्खा शेयर करता हूँ, वो दुनिया के अच्छे नुस्खे जात में है। उसमें छः चीज़ें तो किचन की हैं, एक चीज़ बाहर से भी लेनी पड़ सकती है। अच्छे घरों में वो भी किचन में रहती है। तो वो पूरे सिस्टम का इलाज है और दस बारह बीमारियों में काम करता है। देखिए, सौंफ सभी जानते हैं, सौंफ, सौंफ, सौंठ, ज़ीरा, तीनों किचन की चीज़ें। धनिया, अजवाइन और मेथी का दाना, ये छह चीज़ें किचन में अक्सर मिल जाती हैं। सौ सौ ग्राम लें, सौंफ, सौंठ, जीरा, धनिया, अजवाइन, मेथी का दाना, ये सौ सौ ग्राम लेकर पाउडर बना के रखें। ये हमेशा घर में अगर रहे तो बहुत अच्छा है। और एक आता है नमक जैतून, ये दुनिया का शायद सबसे बेहतरीन नमक है। एक चुटकी नमक जैतून दो गिलास पानी में मिलाएं और ये दो गिलास पानी से ये छह चीज़ों का जो आपने पाउडर बनाया है ये खा लें, एक चम्मच, और ये पानी पी लें, काफ़ी है बस। एक बार ही काफ़ी होता है। किसी किसी को अगर दो बार भी लेना पड़े तो ले सकते हैं, खाने से पहले आधा घंटा पहले लिया करें। तो ये दस बारह रोगों में काम करता है। देखिए, एसिडिटी, गैस, कब्ज़, बवासीर, चार बीमारियां हो गई। इन्फेक्शन पांचवी बीमारी, किडनी इन्फेक्शन, यूरिनरी इन्फेक्शन और लीवर, लीवर इन्फेक्शन, लीवर बड़ा हो जाना, बढ़ जाना, फैटी हो जाना, किडनी की गंदगी जो बढ़ जाती है जिसे, इसकी वजह से हम डायलिसिस कराते हैं, वो गंदगी जिसे आलूदगी कहते हैं, जिसे क्रिएटिनिन कहते हैं, उसके लिए, फिर स्किन के रोगों के लिए, मुहासों के लिए और जाने कितनी बीमारियों के लिए ये दुनिया का बेहतरीन नुस्खा है। इसे आप इस्तेमाल करें, फ़ायदा उठाएं।